नमस्कार, pratima's kitchen में आप सबको फिर से एक बार स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ मछली का एक रेसिपी शेयर करूंगी जो उड़ीसा का स्पेशल है और वो मस्टर्ड पेस्ट से बनाऊंगी। आप लोग ये वीडियो को एंजॉय कीजिए और कैसा लग रहा है मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। और जो मेरे चैनल में नए आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और पसंद आ रहा है तो एक लाइक करें और अपने रिलेटिव्स फ्रेंड्स में शेयर भी करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने येलो मस्टर्ड लिया है थोड़ा सा और ब्लैक मस्टर्ड लिया है। येलो मस्टर्ड दो चम्मच लिया है और ब्लैक मस्टर्ड एक चम्मच और एक टीस्पून मैंने जीरा लिया है, उसका पाउडर बना लेंगे पहले। तो ये देखिए इसका फाइन पाउडर बना दिया है मैंने। और अब मैं इसमें मसाला ऐड करूँगी। मसाला में मैंने गार्लिक लिया है, प्याज और दो हरी मिर्ची। गार्लिक मैंने आठ से दस लिया है और प्याज एक मीडियम साइज़ का और हरी मिर्ची दो लिया है और एक टमाटो को मैंने इसे कट करके लिया है। और अब मैं इसको पेस्ट बना लूँगी। एक फाइन पेस्ट बनाना है। तो देखिए मैंने पेस्ट बना दिया है, ये देखिए आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने मछली लिया है और आलू लिया है, प्याज लिया है, धनिया पत्ता और दो सूखा आम लिया है। और अब हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई गरम कर लिया है, उसमें मस्टर्ड ऑयल दे दिया है। मस्टर्ड ऑयल गरम होने के बाद मैं मछली डाल रही हूँ उसमें। मछली को मैंने पहले से ही धो के वॉश करके उसमें नमक और हल्दी डाल के रखी हुई थी। तो इसे थोड़ा ढक्कन लगा देती हूँ ताकि ऑयल छिटके ना। चलिए देखते हैं। तो ये देखिए मैंने एक साइड पलट दिया है उसको। इसी तरह मैं मछली को फ्राई कर लूँगी। मछली को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का फ्राई करना है। बाकी का मैं फ्राई कर लेती हूँ। mustard curry के लिए मछली को हल्का फ्राई करके डालने से अच्छा टेस्ट आता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरह। तो ये देखिए, और सेम उसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सा पंचफोरन दे रही हूँ। ऑयल भी मैंने और नहीं डाला है। तो अब मैं प्याज डाल देती हूँ। उसी ऑयल में मैं करी बनाऊँगी। तो अब मैं इसमें साल्ट, साल्ट डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा करी पत्ता दे रही हूँ हल्का इसे सते कर लेंगे और अब मैं इसमें आलू डाल देती हूँ। आप चाहो तो आलू को पहले फ्राई करके दे सकते हो, नहीं तो बॉईल करके दे सकते हो। और अब मैं इसमें मस्टर्ड पेस्ट दे रही हूँ जो बना के रखी हुई थी। और इसको मैं आलू के साथ अच्छे से फ्राई कर लूँगी, बाकी का पेस्ट भी मैं डाल देती हूँ। तो ये देखिए, और थोड़ा सा पानी डालती हूँ, जो जिसमें मैंने मसाला पीसी थी उसी में ही मैं थोड़ा सा पानी डालती हूँ, ताकि मसाला नहीं कढ़ाई के तले में ना लगे। अब मैं इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर दे रही हूँ, वन टीस्पून लाल मिर्च powder, Kashmiri red chilli powder दे रही हूँ। और अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर एक टीस्पून दे रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा ढक्कन लगा देते हैं इसको दो तीन मिनट के लिए। देखिए दो तीन मिनट हो चुका है और इसको मैं निकाल के देख दिखा रही हूँ। ये देखिए मसाला को अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए मसाला बिल्कुल रेडी हो गया है। तो अब मैं इसमें पानी ऐड करती हूँ। पानी मैंने एक ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा दिया है। और अब मैं इसको ढक्कन लगा देती हूँ एक उबाल आने तक। तो देखिए उबाल आ चुका है और आलू भी उसमें पक रहा है। अब अब मैं इसमें ये मछली जो फ्राई करके रखी हुई थी उसको डाल देती हूँ और थोड़ा मिक्स कर लेती हूँ। तीन से चार मिनट पकाएंगे इसे। और अब मैं इसमें जो सूखा आम रखी थी उसको भी मैं डाल देती हूँ। तो ये देखिए पूरा लो फ्लेम में पका रही हूँ इसको। चार पाँच मिनट पकाने के बाद हम इसे, ये देखिए आलू भी बॉईल हो चुका है अच्छे से। और मैं इसे आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। तो ये लीजिए हमारा मछली mustard curry बनकर रेडी हो गया है। आप इसको बनाइए, खाइए, कैसा लगा मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए।